नमस्कार, जोहार, जय हिंद। आप सभी का Rojgar Tv में स्वागत है। झारखंड में बहुत ही जल्द विधानसभा चुनाव होने वाला है। इस साल झारखंड का मुख्यमंत्री कौन बनेगा, हेमंत सोरेन, जयराम महतो या बाबूलाल मरांडी? आप लोगों के लिए झारखंड का लेटेस्ट और ताज़ा ओपिनियन पोल आ गया है, जो इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि आखिरकार हमारे झारखंड में इस साल मुख्यमंत्री कौन बनेगा और आप लोग किसे मुख्यमंत्री बनना देखना चाहते हैं। नीचे कमेंट सेक्शन पे कमेंट करके जरूर बताएं कि आप हेमंत सोरेन जी को देखना चाहते हैं, बाबूलाल मरांडी जी को देखना चाहते हैं या फिर जयराम महतो को देखना चाहते हैं। आपका जो भी राय है आप नीचे कमेंट सेक्शन पे कमेंट करके जरूर बताएं। और यहाँ पर जो ताज़ा सर्वे है, जो ताज़ा और लेटेस्ट ओपिनियन पोल है, इसको यहाँ पर मैं आप लोगों को बताऊंगा। लेकिन इससे पहले आप लोग सबसे पहले 2019 वाला ओपिनियन पोल देख लीजिए कि किस जिला से किस पार्टी को कितना सीट मिला था। फिर हम लोग 2024 के ऊपर भी आएंगे और 2024 का जो विधानसभा चुनाव होने वाला है इसके ऊपर भी अभी हम लोग बात करेंगे। तो देखिए, सबसे पहले हम लोग बात करते हैं 2019 का जो हमारा चुनाव हुआ था। झारखंड में टोटल इक्यासी विधानसभा सीट है और कोई भी पार्टी को अगर इकतालीस सीट मिल जाता है तो वह अपना सरकार बना सकता है और उसी पार्टी का मुख्यमंत्री बनता है। तो देख लीजिए, टोटल झारखंड में हमारा इक्यासी सीट है। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं साहेबगंज जिला का। देखिए, साहेबगंज जिला में तीन विधानसभा सीट है और ये जो तीन सीट है, तीन सीट में से दो सीट मिला था हमारा हेमंत सोरेन जी के पार्टी को, यानी कि इंडिया गठबंधन को, और एक सीट मिला था बीजेपी को और बाद बाकी किसी को भी नहीं मिला था। और 2019 के चुनाव में हमारे जयराम महतो जी नहीं थे, बल्कि यहाँ पर आजसू के यहाँ पर नेता थे, जेवीएम के नेता थे, बट यहाँ पर जयराम महतो नहीं थे। आगे देखिए, अगर हम लोग आगे बात करें अगला जिला का, तो अगला जिला हमारा है पाकुड़। पाकुड़ में टोटल तीन विधानसभा सीट है और तीन सीट में से तीनों का तीनों सीट यहाँ पर इंडिया गठबंधन के खाते में, यानी कि हेमंत सोरेन के पार्टी में सारा चला गया था। मतलब इनका जो गठबंधन था, इंडिया गठबंधन जो था, तीनों का तीनों सीट इसी में आ गया था। इसके बाद अगर हम लोग अगला जिला देखें, अगला जिला है हमारा दुमका। दुमका में टोटल चार विधानसभा सीट है और चार में से चारों सीट यहाँ पर इंडिया गठबंधन के खाते में, आप देख लीजिए इंडिया गठबंधन के खाते में चारों में से चारों सीट चल गया है। अगर हम लोग आगे बात करें, जो हमारा अगला जिला है, अगला जिला है जामताड़ा। जामताड़ा में टोटल दो विधानसभा सीट है और दो में से दोनों सीट हमारा इंडिया गठबंधन के खाते में। आगे देखिए, हमारा जो अगला जिला है, अगला जिला है देवघर। देवघर में टोटल तीन विधानसभा सीट है। तीन सीट में से एक सीट इंडिया गठबंधन के खाते में और दो सीट यहाँ पर बीजेपी को मिला था।
आगे देखिए हमारा जो अगला जिला है जिसका नाम है गोड्डा। गोड्डा में यहाँ पर देख लीजिए टोटल तीन विधानसभा सीट है और तीन सीट में से एक सीट इंडिया गठबंधन के खाते में, एक सीट बीजेपी के खाते में और एक सीट जेवीएम के खाते में। 2019 में हमारा जेवीएम करके एक पार्टी था जो कि बाबूलाल मरांडी जी का पार्टी था, ठीक है, तो इनको एक सीट यहाँ पर गोड्डा से मिला था। इसके बाद हमारे पास जो अगला जिला है कोडरमा। कोडरमा में एक सीट है और यह एक सीट बीजेपी को मिला था। आप देख लीजिए यह जो एक सीट है बीजेपी को मिला था। इसके बाद हमारा अगला जिला है हजारीबाग। हजारीबाग में टोटल यहाँ पर चार सीट है। चार सीट में से एक सीट इंडिया गठबंधन को, दो सीट बीजेपी को और एक सीट यहाँ पर अदर पार्टी को मिला था। इसके बाद हमारा अगला जिला है रामगढ़। रामगढ़ में टोटल दो विधानसभा सीट है और ये दोनों सीट इंडिया गठबंधन के खाते में चला गया था। इसके बाद आगे देखिए हमारा जो अगला जिला है चतरा। चतरा में टोटल दो विधानसभा सीट है। दो सीट में से एक सीट इंडिया गठबंधन के खाते में और एक सीट यहाँ पर बीजेपी को मिला था। इसके बाद गिरिडीह हमारा अगला जिला है, इसमें टोटल छह विधानसभा सीट है। छह सीट में से यहाँ पर तीन सीट इंडिया गठबंधन के खाते में, एक सीट यहाँ पर बीजेपी के खाते में, एक सीट यहाँ पर जेवीएम के खाते में और एक सीट यहाँ पर अदर पार्टी के खाते में गया था। और देख लीजिए ये जो गिरिडीह है ना, गिरिडीह में चुनाव इस साल 2024 में बहुत ही एकदम रोमांचक वाला होने वाला है, क्योंकि जयराम महतो भी यहीं से चुनाव लड़ेंगे और जयराम महतो का समझिए गढ़ है। अभी जो हमारा 2024 में जो लोकसभा का चुनाव हुआ तो जयराम महतो गिरिडीह से ही खड़ा हुए थे और उनको अच्छा खासा वोट मिला था। तो इस साल गिरिडीह से एकदम कड़ा मुकाबला होने वाला है। आगे अगर हम लोग बात करें हमारा जो अगला जिला है बोकारो। बोकारो में टोटल चार विधानसभा सीट है। चार सीट में से एक सीट इंडिया गठबंधन को मिला था, दो सीट बीजेपी को और एक सीट यहाँ पर आजसू को मिला था। इसके बाद आगे देखिए अगला जिला है धनबाद। धनबाद में टोटल छह विधानसभा सीट है। छह सीट में से यहाँ पर दो सीट इंडिया गठबंधन को मिला था और चार सीट यहाँ पर बीजेपी को मिला था। पूर्वी सिंहभूम में यहाँ पर छह विधानसभा सीट है और छह सीट में से पांच सीट यहाँ पर इंडिया गठबंधन को मिला था और एक सीट यहाँ पर अदर पार्टी को मिला था। अगर हम लोग बात करें सरायकेला खरसावां, तो इसमें टोटल तीन विधानसभा सीट है और ये तीनों में से तीनों सीट इंडिया गठबंधन को मिला था। और यहाँ से चुनाव और रोमांचक वाला होने वाला है, क्योंकि यहाँ से एक नेता चंपई सोरेन जो कि अभी बीजेपी में शामिल हो गए हैं, तो क्या फैक्टर चलेगा, क्या समीकरण बदलेगा, ये हमें 2024 के चुनाव में ही देखने को मिलेगा। आगे अभी हम लोग बात करेंगे, आगे देखिए अगला जो जिला है हमारा, अगला जिला है पश्चिमी सिंहभूम। इसमें टोटल पांच विधानसभा सीट है और पांच में से पांचों सीट यहाँ पर इंडिया गठबंधन को मिला था। आगे देखिए हमारा जो अगला जिला है रांची। रांची में टोटल सात विधानसभा सीट है। सात सीट में से दो सीट इंडिया गठबंधन को, तीन सीट बीजेपी को, एक सीट आजसू को और एक सीट जेवीएम को मिला था।
इसके बाद आगे देखिए, अगला जिला है गुमला। गुमला में टोटल तीन विधानसभा सीट है और तीन में से तीनों सीट इंडिया गठबंधन को मिला था। अगला जिला है खूंटी। खूंटी में टोटल दो विधानसभा सीट है और दोनों का दोनों सीट बीजेपी को मिला था। फिर सिमडेगा। सिमडेगा में टोटल दो विधानसभा सीट है और दोनों में से दोनों सीट यहाँ पर इंडिया गठबंधन को मिला था। आगे देखिए लोहरदगा। लोहरदगा में एक विधानसभा सीट है और ये जो सीट है इंडिया गठबंधन को मिला था। लातेहार। लातेहार में हमारा दो विधानसभा सीट है और ये दोनों की दोनों सीट यहाँ पर इंडिया गठबंधन को मिला था। पलामू में पांच यहाँ पर विधानसभा सीट है और पांच सीट में से चार सीट बीजेपी को मिला था और एक सीट यहाँ पर अदर पार्टी को मिला था। गढ़वा जिला में हमारा दो सीट है, दो सीट में से एक सीट यहाँ पर इंडिया गठबंधन को और एक सीट यहाँ पर बीजेपी को मिला था। तो अभी तक आपने 2019 का चुनावी परिणाम देखा। यहाँ पर मैंने आप लोगों को इक्यासी सीट का पूरा पूरी बताया कि किस पार्टी को कितना सीट मिला था। आप यहाँ से देख सकते हैं, देख लीजिए जेएमएम को, मतलब जेएमएम और इसके साथ जो भी गठबंधन में जो भी पार्टी था, टोटल इनको सैंतालीस सीट मिला था। बीजेपी देख लीजिए, बीजेपी को यहाँ पर, बीजेपी को आप देख सकते हैं, बीजेपी को यहाँ पर 25 सीट मिला था। आजसू को दो सीट मिला है, आजसू को दो सीट मिला है। जेवीएम को तीन सीट और अदर के खाते में यहाँ पर चार सीट गया है। आप इसको देखिए, यहाँ से आपको हर एक चीज समझ में आ जाएगा। आप देख लीजिए किस पार्टी को 2019 में कितना सीट मिला था। तो झारखंड मुक्ति मोर्चा यानी कि जेएमएम, ठीक है, जेएमएम, जेएमएम को मिला है टोटल 30 सीट। फिर जो हमारा भारतीय जनता पार्टी है यानी कि जो हमारा बीजेपी है, बीजेपी को मिला है यहाँ पर 25 सीट। जो हमारा कांग्रेस है यानी कि आईएनसी, जो कांग्रेस है, कांग्रेस को यहां से मिला था 16 सीट। झारखंड विकास मोर्चा यानी कि जेवीएम, जेवीएम को मिला है तीन सीट। आजसू को मिला था दो सीट, आरजेडी को मिला है एक सीट, एनसीपी को मिला है एक सीट, भाकपा माले को मिला था एक सीट और निर्दलीय को मिला था दो सीट। तो 2019 का चुनावी परिणाम कुछ इस प्रकार से रहा। लेकिन अब हम लोग बात करेंगे 2024 का कि 2024 में कौन किस पर भारी पड़ेगा, 2024 में किसका परसेंटेज ज्यादा है मुख्यमंत्री बनने का। आप यहाँ पर देख सकते हैं तीन चेहरा हमारे सामने हैं, जयराम महतो, हेमंत सोरेन जी, बाबूलाल मरांडी जी। तो आप किन्हें मुख्यमंत्री बनना देखना चाहते हैं, नीचे कमेंट सेक्शन पे अपनी राय जरूर हमें दें। अब देखिए यहाँ पर हम लोग आगे बात करेंगे। अगर हम लोग बात करें ना इस साल का 2024 का चुनावी परिणाम किस प्रकार का होने वाला है, किस पार्टी को किस प्रकार से कितना वोट मिल सकता है, कितना सीट मिल सकता है, किसकी सरकार बन सकती है। सबसे पहले ना आप लोग इस चीज को देखिए, जिससे आप लोगों को एक आइडिया होगा कि झारखंड में बीजेपी का और हमारा जो इंडिया गठबंधन है, इंडिया गठबंधन, इंडिया गठबंधन बोला जाए तो आप समझ सकते हैं, इंडिया गठबंधन में जैसे हमारा आ जाएगा कांग्रेस आ जाएगा, जेएमएम आ जाएगा, आरजेडी आ जाएगा, तो इनके बीच किस प्रकार का मुकाबला होने वाला है, किस प्रकार का झारखंड में इन लोगों का स्थिति है। अगर हम लोग बात करें 2024 के लोकसभा चुनाव का, ये आप देख सकते हैं ये हमारा 2024 के लोकसभा चुनाव का परिणाम है। देख लीजिए झारखंड में टोटल 14 सीट है, झारखंड में टोटल लोकसभा का 14 सीट है और 14 सीट में से बीजेपी को 8 सीट मिला है। ये 2024 का मैं आपको बता रहा हूं। बीजेपी को 8 सीट मिला था, जेएमएम को यहां पर 3 सीट मिला था, कांग्रेस को 2 सीट मिला था और आजसू को 1 सीट मिला था। ठीक है, अगर हम लोग थोड़ा सा पीछे चले जाएं, ये तो मैंने आपको 2024 का दिखाया, अगर आप यहाँ पर थोड़ा पीछे जाकर अगर देखेंगे तो पहले का क्या था कहानी और अभी का कहानी क्या है, जिससे आप यहाँ पर कंपेयर कर सकते हैं और आपको हर एक चीज़ पता चल जाएगा, जिससे हर एक चीज़ आपको समझ में आएगा कि बीजेपी का स्थिति क्या है झारखंड में, जेएमएम का स्थिति क्या है और अदर पार्टी का स्थिति क्या है। तो आप सबसे पहले इसको देखिए, अगर आप यहाँ पर 2019 के चुनावी परिणाम को देखेंगे, ये हमारा लोकसभा का है, ठीक है, देखिए लोकसभा चुनाव परिणाम लिखा हुआ भी है। तो अगर हम लोग इसको देखें तो 2019 का अगर बात करें तो 2019 में बीजेपी को देख लीजिए यहाँ पर 11 सीट मिला था। 2019 में 2019 में बीजेपी को 11 सीट मिला था और 2024 में बीजेपी को मात्र 8 सीट मिलता है। यानी देख लीजिए बीजेपी का सीट यहाँ पर घट गया है। पहले इनको 11 सीट मिला था और 2024 के चुनावी परिणाम में इनको 8 सीट मिलता है। तो इससे क्या आप देख पा रहे हैं कि यहाँ से 3 सीट इनका घट जाता है, 3 सीट इनका घट जाता है। अगर हम लोग बात करें कांग्रेस का, तो देख लीजिए कांग्रेस को 2019 के लोकसभा चुनाव में 1 सीट मिला था और अगर हम लोग 2024 वाला परिणाम देखेंगे तो इसमें इनको 2 सीट मिला है, इनको यहाँ पर 2 सीट मिला है। इसी प्रकार से अगर हम लोग जेएमएम का बात करें तो जेएमएम को देख लीजिए 2019 में यहाँ पर 1 सीट मिला था, लेकिन 2024 में जेएमएम को 3 सीट मिल जाता है। आप देख लीजिए यहाँ पर जेएमएम को 3 सीट मिल जाता है, ठीक है। तो आप देख लीजिए यहाँ पर जेएमएम में भी बढ़ोतरी हुआ है, इनका भी सीट में बढ़ोतरी हुआ है, कांग्रेस के भी सीट में बढ़ोतरी हुआ है, लेकिन भाजपा का जो सीट है भाई घट गया है। इनको पहले मिला था 11 सीट, अब मिला 8 सीट। तो आप यहां से अनुमान लगा सकते हैं कि भाजपा का जो क्रेज है ना झारखंड में थोड़ा सा तो कम दिखता हुआ नजर आ रहा है। चाहे आप इस लोकसभा चुनाव का रिजल्ट का बात कर लीजिए या फिर अभी मैं आपको विधानसभा चुनाव का भी रिजल्ट का मैं परिणाम दिखाऊंगा, जिससे आप लोगों को पता चलेगा कि भाजपा का जो क्रेज है झारखंड में थोड़ा थोड़ा कम होता हुआ नजर आ रहा है। लेकिन इस साल 2024 में ना एक बहुत बड़ा बदलाव है, हो सके इससे भाजपा को अधिक से अधिक वोट मिले।
ऐसे तो जेएमएम को और इंडिया गठबंधन को भाई वोट तो मिलेगा ही मिलेगा, लेकिन बात कर रहे हैं अभी हम लोग भाजपा का। तो अगर हम लोग आगे थोड़ा सा बढ़ें और आप यहाँ पर देख सकते हैं किस प्रकार का क्या डेटा रहा है, लोकसभा चुनाव परिणाम का क्या डेटा रहा है। आप देख लीजिए यहाँ पर आप 2014 का देख सकते हैं, 19 का देख सकते हैं, यहाँ पर आप 2024 का देख सकते हैं और यहाँ पर 2004, 2009 सभी का यहाँ पर डेटा है। आप इसको एक बार एक झलक देख सकते हैं। इसके बाद अगर हम लोग आगे थोड़ा सा चलें और आगे अगर बात करें तो ये आप देख लीजिए, ये विधानसभा चुनाव का परिणाम है। विधानसभा चुनाव का अगर हम लोग बात करें ना तो देख लीजिए 2019 और 2014, 2014 का चुनावी परिणाम है, 2019 का चुनावी परिणाम है कि किस प्रकार से यहाँ पर किसी पार्टी का क्रेज घटा है। तो देख लीजिए, जैसे अगर हम लोग बात करें 2014 का, तो 2014 में जेएमएम को 19 सीट मिला था। वहीं देख लीजिए 2019 का अगर बात करें तो 2019 में जेएमएम को 30 सीट मिल जाता है, यानी डायरेक्ट इनका जो है 11 सीट बढ़ जाता है। 2014 के चुनाव में जेएमएम को 19 सीट मिलता है और 2019 के चुनाव में जेएमएम को 30 सीट मिल जाता है। यहीं अगर आप देखेंगे बीजेपी का हाल, तो 2014 में बीजेपी को मिला था सैंतीस सीट और 2019 में अगर आप बीजेपी को देखेंगे तो यहाँ पर मिला है 25 सीट, यानी डायरेक्ट हमारा 12 सीट कम हो जाता है। देख लीजिए बीजेपी का जो क्रेज है किस प्रकार से घटा था। अगर हम लोग बात करेंगे कांग्रेस का, तो 2014 में कांग्रेस को मिला है 6 सीट और 2019 में कांग्रेस को मिला था, आप देख लीजिए यहाँ पर 16 सीट, यानी 10 सीट इनका बढ़ जाता है। तो इंडिया गठबंधन को आप अगर देखेंगे, इंडिया गठबंधन का अगर हम लोग बात करें तो इंडिया गठबंधन में हमारा सीट बढ़ रहा है। 2019 में जो हमारा विधानसभा चुनाव हुआ था इसमें इंडिया गठबंधन का सीट बढ़ा है, जबकि बीजेपी का सीट घटा है। लेकिन इस साल 2024 में बीजेपी में एक बहुत बड़ा बदलाव हुआ है, क्योंकि 2019 का जो चुनावी परिणाम हुआ था इस समय बीजेपी अकेले चुनाव लड़े थे, इसके साथ ना ही आजसू था और ना ही जेवीएम था। लेकिन इस साल आजसू, जेवीएम और बीजेपी तीनों एक साथ चुनाव लड़ने वाला है। तो अब देखा जाए कि फैक्टर यहाँ पर किस प्रकार का चलता है, समीकरण किस प्रकार से यहाँ से बदलता है। अगर हम लोग बात करें 2024 का, तो 2024 में बहुत कुछ बदला है, बहुत बड़ा बदलाव भी हुआ है। इसीलिए अब देखना ये हो जाएगा कि हमारे जयराम महतो जी सीएम बनेंगे या फिर बाबूलाल मरांडी जी बनेंगे या फिर हेमंत सोरेन जी बनेंगे, कौन बनेंगे आखिर 2024 में सीएम। तो अगर हम लोग इस चीज़ को अगर आगे देखें और समझें तो देखिए सबसे बड़ा जो बदलाव हुआ है 2019 का चुनाव में ये तीनों पार्टी अलग अलग चुनाव लड़े थे, लेकिन 2024 में ये तीनों पार्टी एक साथ चुनाव लड़ने वाले हैं। हमारे जो आजसू है, ये हमारे जो बीजेपी है और हमारे जो जेवीएम है, ये तीनों पार्टी एक साथ चुनाव लड़ने वाले हैं। तो यहाँ से समीकरण बदल सकता है। और सबसे बड़ा परिवर्तन आप देख लीजिए, यहाँ पर सबसे बड़ा परिवर्तन आप लोगों को पता होगा कि हमारे जो लोबिन हेम्ब्रम जी जो है और हमारे जो चंपई सोरेन जी जो है, ये बीजेपी में मिल गए हैं, ये बीजेपी में शामिल हो गए हैं। तो ये कितना बड़ा फैक्टर बनता है, यहाँ से क्या चुनावी परिणाम निकलता है, इस चीज़ को देखना बहुत ही दिलचस्प हो जाएगा। क्योंकि चंपई सोरेन जी और लोबिन हेम्ब्रम जी ये दोनों बीजेपी में अभी शामिल हो गए हैं। और एक चीज़ देखिए, अभी एक अपडेट ये भी आ रहा है कि जो नीतीश कुमार का जो पार्टी है जेडीयू, तो जेडीयू भी यहाँ पर झारखंड के इस साल के जो विधानसभा चुनाव होने वाले हैं इसमें चुनाव लड़ सकते हैं। आप देख लीजिए एक अपडेट आया हुआ है, यह हमारा दैनिक जागरण का अपडेट है। इसमें लिखा गया है कि झारखंड election 2024 नीतीश कुमार ने कर लिया फैसला, झारखंड में एनडीए के साथ चुनाव लड़ेगी जेडीयू। तो जेडीयू जो है नीतीश कुमार की जो पार्टी है ये भी झारखंड में इस साल चुनाव लड़ने वाली है। तो यहाँ से फैक्टर कैसे बदलेगा, समीकरण कैसे बदलेगा, ये देखना भी बहुत ही दिलचस्प हो जाएगा। अगर हम लोग आगे चले ना, जो और बदलाव हुआ है, अगर आप और बदलाव देखेंगे तो एक हमारे युवा नेता टाइगर जयराम महतो, जो कि जेबीकेएसएस पार्टी के संस्थापक थे, अभी इनका नाम बदलकर जेएलकेएम कर दिया गया है। तो ये एक युवा नेता उभर कर सामने आए हैं और अभी जो स्टूडेंट्स है सबके मतलब फेवरेट चहेते बन गए हैं। भाषण देने का इनका जो कला है बहुत ही अच्छा है, सोशल मीडिया में बहुत ही ज़्यादा वायरल है। इस साल के लोकसभा चुनाव में भी इनको बहुत ही अच्छा खासा वोट मिला था। तो यहाँ पर ये एक बहुत ही बड़ा बदलाव हुआ है कि 2019 के विधानसभा चुनाव में हमारे टाइगर जयराम महतो जी नहीं थे, लेकिन 2024 के चुनाव में टाइगर जयराम महतो जी भी है। तो यहाँ से समीकरण कैसे बदलता है ये भी देखना दिलचस्प हो जाएगा। अगर हम लोग आगे देखें, अगर हम लोग बात करें ना टाइगर जयराम महतो का, तो देखिए गिरिडीह और टुंडी विधानसभा में जो चुनाव होने वाला है, विशेष करके टुंडी विधानसभा में बार बार अभी मथुरा प्रसाद महतो जी जीत रहे हैं। अब इनको टक्कर देने के लिए और जो हमारे चंद्र प्रकाश चौधरी जी जो है इनको टक्कर देने के लिए टाइगर जयराम महतो जी आ गए हैं। तो यहाँ पर ये तीनों का बहुत ही खतरनाक वाला मुकाबला होने वाला है। ये तीनों का बहुत ही खतरनाक वाला मुकाबला होगा। टाइगर जयराम महतो का आप लोग कम मत सोचिए, इनका फैन फॉलोइंग तो है ही। और इस साल का जो अभी हमारा लोकसभा चुनाव हुआ 2024 में, देख लीजिए, एक तो निर्दलीय होकर इनको ना तीन लाख चालीस हजार से भी ज़्यादा वोट मिला था, तीन लाख चालीस हज़ार से भी ज़्यादा वोट मिला था। और किसी निर्दलीय को इतना वोट मिलना, थर्ड पोजीशन में आना एक बहुत बड़ी बात होती है। तो यहाँ से फैक्टर, यहाँ से समीकरण बदल सकता है हमारा। अगर हम लोग आगे बात करें तो आप देख लीजिए, देखिए लोकसभा जो चुनाव हुआ था, लोकसभा में हमारे चौदह सीट होते हैं, 2024 में चुनाव हुआ था, तो बीजेपी, अब देख लीजिए टाइगर जयराम महतो ना विशेष करके जो टक्कर देंगे बीजेपी को देंगे, आजसू को देंगे, जेएमएम को पूरी तरीके से नहीं देंगे, लेकिन हाँ किसी किसी विधानसभा से जेएमएम को भी टक्कर देने वाले हैं। और विशेष करके बीजेपी को यहाँ से एक बड़ा झटका लग सकता है। आप देख लीजिए, जैसे धनबाद का मैं बात करूं, अगर मैं गिरिडीह का बात करूं, तो ऐसे बहुत सारे क्षेत्र है जहां से जयराम महतो को अच्छा खासा वोट मिल सकता है। हो सके बीजेपी के बहुत सारे वोट इनको मिल जाए।
तो ये एक बहुत बड़ी बात है। और अगर हम लोग आगे चलें, आगे देखें, अगर हम लोग बात करें हेमंत सोरेन जी का, तो भाई इनका अभी बात कुछ अलग ही है, बार बार लगातार सीएम बन रहे हैं। हो सके 2024 में अगला सीएम हमारा हेमंत सोरेन जी बन जाए, क्योंकि आप देख सकते हैं पहला बात तो इनका जो गठबंधन है एक बहुत ही बड़े पार्टी के साथ है, कांग्रेस के साथ है। और आप लोगों को एक चीज़ पता होगा, जो मुस्लिम लोग जो होते हैं ना, मुस्लिम में से करीबन 99% जो वोट होता है ना कांग्रेस को ही जाता है। ये मुस्लिम लोग बीजेपी को बहुत ही कम वोट करते हैं, तो इनका सारा वोट कांग्रेस को जाता है और कांग्रेस को वोट गया यानी कि जेएमएम को चला गया, यानी कि इंडिया गठबंधन को चला गया। और यहाँ पर ये बहुत ही दो बड़े बड़े पार्टी है जहाँ से हेमंत सोरेन जी को अच्छा खासा वोट मिल सकता है। और वही आदिवासी में एक चीज़ ये कॉमन होता है कि अगर हम आदिवासी है तो हम आदिवासी कम्युनिटी के लोगों को ही वोट करेंगे, ये एक होता है झारखंड में हमारे जाति बेसिस पे ही वोटिंग होता है। तो ये चीज़ यहाँ पर हो सकता है क्योंकि मैक्सिमम आदिवासी का जो वोट है हेमंत सोरेन जी को मिल जाएगा, मुस्लिमों का जो वोट है हेमंत सोरेन जी को मिल जाएगा। तो यहाँ से 2024 का चुनावी परिणाम कुछ भी हो सकता है। और विशेष करके अभी ये जो हेमंत सोरेन जी जो योजना लेकर आए हैं, कई प्रकार का योजना लेकर आए हैं, और सबसे बड़ी जो योजना अभी जो ट्रेंडिंग में है झारखंड मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना, हो सके इन योजनाओं के चलते मुख्यमंत्री जी को अच्छा खासा वोट मिल जाए कि इन्होंने बिजली बिल माफ कर दिया है। और ऐसे बहुत सारे योजना लेकर आए हैं, बहुत सारे योजना लेकर आए हैं, आप देख सकते हैं बहुत सारी योजना लेकर आए हैं। और ये जो योजनाएं हैं इससे हेमंत सोरेन जी को अच्छा खासा वोट मिल सकता है। तो आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार का चुनावी जो मुद्दा है 2024 में हमारा होने वाला है। अब बात ये रहा कि 2024 में किसकी सरकार बनेगी, आप जिसका भी सरकार देखना चाहते हैं आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएं। और ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा आप लोग ये भी बताएं। तो चलिए हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you, जय हिंद।